लोगडाउन की अगदी में 36 गड़ बिजली विभाग ने बीना मीटर रीडिंग लिए मोबाइल में बिल भेजने शुरू कर दिये हैं बिल देखकर उपभोक्ता हैरान और परिशान हो गए हैं ओसत रीडिंग के बिल उपभोक्ताओं को पांच गुने अधिक मिल रही हैं एक भोक्ता का कहना है कि उनका बिल फरवरी और मार्च में महच 900 रुपे का आता है मगर इस बार यह बिल 4500 रुपे का भेजा गया है इसी तरह से एक भोगता का कहना है कि उनका बिल फरवरी और मार्च में कभी 800 रुपए से जादा नहीं आया लेकिन इस बार 4000 रुपए का बिल भेजा गया है एक अन्यों भोगता का कहना है कि उन्हें इस बार 8409 रुपए का बिल भेजा गया है यह बिल उनके अनुसार पाँच गुना अधिक है कई घरों में तो तीन गुना तक बिल आये हैं इन उपभोगताओं के अनुसार उन्हें उनके पंजिकृत मोबाईल फोन पर बिल संबंदी संतेश मिल रहे हैं इससे उन्हें यह भी बताया जा रहा है कि यह ओसत रीडिंग स जाए तो उसी ठीक करवाने में उनकी जुतियां घिश जाती हैं कई चक्कर काटने के बाद भी जब बिल ठीक नहीं होते तो भोगताओं को दरालों का सहरा लेना पड़ता है उप भोगताओं का कहना है कि जब सरकार नीजी स्कूल प्रबंदों को तीन महा तक स्कूल फीज पुरिचारी कर रही है तो फिर बिजले निगम को भी लोगडाउन अवदी के बाद मीटर रीडिंग लेकर सही बिलबर आकर भेजना चाहिए कई उपभोकताओं को बिल की ओसत राशिक पर भी आपत्ती है इसको लेकर डिसकोम में फोन के जरिये शिकायते की जा रही है इस पर इंजिनियर्स का जवाब है कि करोना संक्रमन को देखते हुए उपभोकताओं को दफ्तर आने से बचना चाहिए बिल के हर कन्फ्यूजन का लोगडाउन समाप्त होने पर समाधान कर दिया जाएगा बिजले विभाग के इरादे से पता चल रहा है कि अब उपभोकता ब थन्यवाद